ओम शांति, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज चलिए हम बनाते हैं Bina gas jalaye रक्षाबंधन या फेस्टिवल स्पेशल मिठाई, जो 10-15 मिनट में तैयार हो जाता है। यहाँ पे मैं देखिए पाँच चम्मच चीनी ली हूँ। इसको हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे। सात से आठ पीस काजू और बादाम को ले ले लिए हैं। इसको हमें फाइन पेस्ट कर लेना है। अब इसमें हम डेढ़ कप नारियल का बुरादा मिला देंगे, एक कप मिल्क पाउडर मिला देंगे, इलायची का पाउडर मिला देंगे और थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हमें इसे, इसका एक डो बनाना है। सॉफ्ट डो नहीं बनाना है हमें, या तो मिठाई ख़राब हो जाएगी अगर सॉफ्ट डो बनाएंगे तो। नॉर्मल टेम्परेचर का दूध चाहिए। अब इसमें हम थोड़ा सा घी मिला देंगे एक चम्मच, जिससे ये चिपके नहीं, आसानी से ये डो सेट हो जाएगा। बिना चिपके हुए चिपचिपा नहीं तैयार होगा। देखिए इस तरह से मैंने इसका डो तैयार कर लिया है, सॉफ्ट नहीं है ज़्यादा। अब इसका दो भाग कर लेंगे। एक भाग में मैं सैफरॉन फूड कलर मिला रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी कलर यहाँ मिला सकते हैं। देखिए मैंने इसे कलर मिला के अलग कर लिया। अब जो हमने दूसरा भाग रखा था उसको भी मसल लेंगे अच्छी तरह से और इसे हम एक सिलेंडर का शेप दे देंगे। यहाँ हम कोई भी शेप इसको दे सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार। अब जिसमें मैंने कलर मिलाया था उसे बटर पेपर पे या एल्युमिनियम फॉइल पे रख के उसे हम बेलन की सहायता से बेलेंगे। इसे भी हम अपनी मनपसंद इच्छा से शेप दे सकते हैं। मैं इसे आयताकार शेप का बना रही हूँ। अगर बेलते समय फटेगा तो इसमें घबराने की बात नहीं है, इसे हाथों से हम सेट कर लेंगे, अच्छे से सेट हो जाता है। देखिए मिठाई पंद्रह मिनट में बन के ये तैयार हो जाती है। अब इसके बीचों बीच हमने जो वाइट पार्ट को तैयार किया था शेप देके उसको रखेंगे और इसे हम बटर पेपर की सहायता से टाइटली फोल्ड करेंगे दोनों साइड से। देखिए इस तरह से, और बाकी हिस्सों को हम सील कर देंगे हाथों की सहायता से इस तरह से। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये मिठाई और मिनटों में घर के सामान से तैयार हो जाता है। इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत पसंद आएगी। मैंने इसे सेट कर दिया है। अब इसे हम पेपर में लपेट के अब पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। फ्रीजर में नहीं रखेंगे, फ्रिज में रख देंगे। देखिए पंद्रह मिनट के बाद अच्छे से ये मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ, सेट हो चुका है। अब इसे हम एक तेज़ चाकू से काटेंगे अपनी इच्छा अनुसार। इसको हम मोटा पतला जैसे भी हमें रखना है उस तरह से काट लेंगे।
काटते हुए फिर चक्कू को हम साफ़ कर लेंगे। देखिए मैंने मिठाई को काट दिया। अब इसमें हम अपनी मन पसंद ड्राई फ्रूट्स या केसर लगा सकते हैं या केसर के इसमें टीका भी दे सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब शेयर करें।